वेलो वेल्कम बैक तो मैं याट्यूब चैनल तो आप जरूर सोच रहे होंगे कि दिवाली का जो सोफा क्लीनिंग वो कैसे करवाई कि दिवाली के पहले आपका घर क्लीनिंग करवाए और स्पेशली जो सोफा है जहां पे दिन रात हम बैरते हैं तो उसका बहुत जरूरी है ऑर्बन कंपणी अभी इसके नाम है विखक जमा जाते थे तो आप लो बीख करके इसका घरे नहीं किया और मैंने अपना जो सोपा है इसको मैंने पूरा अच्छे से क्लीन करवाए और इसका जो एइसका जो एक्सपेरिएंसम को मैं करने वाली हुं इस वीज्यो पर savings के दि तो वीडियो चाहें कि आंद में आपको पाता चालेंगा बुग करना है कि नहीं करना है अंका दीब बाथ रूम क्लीनिंग वह करवाएं वह बहुत ही अच्छा है और मोवहिन उब प्रेक्ट क्लीनिंग में देगा है तो आप लोग अभी सोच रहे होंगे कि अर्भन कंपानी इसके लिए सबसे पहले Google Play Store में जाना होगा और जाकि आरवन कंपानी करके टाइप करना होगा पहले यह आरवन ख्लैप नाम के आते थे अभी एप डाउनलोड हो रहा है यह डाउनलोड अल्री हो गया है अब इसको ऑपन करना है अपन करते ही सबसे पहले फोन नंबर यहां पर डालना होगा जो भी आपका नंबर हो यहां पर डाल दीजिए अभी इसके बाद एक OTP आएगा जो कि और भी डालना पड़ेगा और इसके बाद यह अप्लिकेशन चालू होना स्टार्ट हो जाएगा यहां पर आपका लोकेशन जो अड्रेस है उसको सेट करना पड़ेगा और यहां पर बहुत सरे सर्विसे सहposition जैसे परस्विस् में सैलौन अब घढ में बुला सकते है मेंस का ओमेंस का पूरा होम जो क्लीन है वह सब कुछ इसके अंदर है तो अभी मैंने फुल होम क्लीनिंग का जो देख रहा है बॉक्स इसमें मैं क्लिक यहां पर आपको सारे डिल्स मिलेगा जैसे जैसे के आपका मोबीन मोबाउट यह सब क्लीनिंग वान बेच के ट्री बेच के वीला कुछ भी हो आप इसको बुक करके कि यहां तके कीचन का चिमनी विंडो ग्लास कार्पेट मैट्रेस और कार्टेंज भी क्लिन करवा सकते हो तो मैंने अभी सोफा क्लीनिंग मैंने बुक कर ली है चलिए दिखाती हूं मैं ही सीठ फ्रस इंग करपिट क्लीनिंग का जुट अप्शन दिया गया है यहां पर मैंने क्लिक किया और इसके बाद आया देख सकते हो銘र फॉस सेटर फाइब सिटर ऐसे करके दियाग final right और और मैंने सेट्राइश केलिए और मैंने प्रॉभी cleanग की है और इसके बाद वो क्या क्या करने बाला है आपके सोप के साथ वो सब डिटेल्स में यहां पर लिखा गया है जैसे ड्राइब व्यक्यूम और व्यक्यूम क्या क्या होका सब डिटेल्स में आप देख सकते हो जैसे के मैंने भी बूक करने वाली थ्री सीटर सोपा तो उसके साथ थ्री पीलो का क्लीनिंग इलोग करेगा मैंने थ्री सीटर सोफा को यहां पर आइड कर दिया है इसका प्राइस दिखाड़ है 4.99 और शायद आगे जाके कुछ इसका टैक्स वगड़ा लगेगा तो देखिए इतना में थ्री सीटर सोफा विद थ्री पिलोग करते हैं करने के बाद यह पेज आएगा जहां पर आपको मेंबर्शिप लेने का लिए सो करेगा मैं इफ यू डोंट वन सो जस्ट क्लिक नो आइल पे 4.99 पे क्लिक करना है तो यह लोग अच्छे से मास्क पहना है और हाथ में ग्लाब्स भी है यह लोग आते ही फटफट अपना काम स्टार्ट कर दिया है तो मैंने इनको जहां जहां पर मेरा सुपी मार्क्स लगा हुआ है वो मैंने दिखा दिया मेरा सोफा इतना भी गंदा नहीं हुआ बट होता है ना बच्छा घर में रहता है तो कुछ ना कुछ गिरा रहता है अभी यह थोड़ा पेंट गिर गया था जैसे वाटर कलर करते हैं तो वह गिर गया था और जो हम लोग ऐसे बैठते हैं तो सोफा तो गंदा होता है तो आते ही यह लोग फैले ड्राइव वैक्यूम करना स्टार्ट कर दिया है और जिन लोगों के पास वैक्यूम क्लेना नहीं है वो लोग बहुत अच्छे से अर्बन कंपनी को बुक करके अपने सोफा को क्लीन करा सकते हो तो यह लोग पानी में कुछ स्वोलूशन डाला जो की कुछ सैंपू की तरह ही लगा मुझे तो वह शालूशन जालने के बाद अच्छे से फोम बनाया और फोम को अच्छे से सोफे में पूरा लगा रहे है अच्छे से और अच्छे से स्क्राब भी कर रहा है यह मेसिंद की मदद से भी बहुत अच्छे से स्क्राब कर रहा था और जहां चहां पर बहुत ज्यादा गंदा था तो आपर यह हाँ से कर रहा था यह देखिए मेरे जो पिलो है वह भी यह पैकुम करना स्टार्ट कर दिया है अब यहाँ पर्मानिन मार्कर से पूरा एक मार्क बना गया था जो मेरे बच्छा ने किया तो वह भी देखते हैं चल जाते हैं कि नहीं जाते हैं कि यह देखिए बहुत अच्छे से ना यह मेशिन जितने भी ऑईल कुछ भी मार्क रहता है बहुत अच्छे से चला जाता है कि अब कुछ कुछ कामा खुद करने जाओगे तो प्रॉब्लम होगा कि आपके पास एक तो यह सब मेशिन नहीं रहते हैं या फिर रहते भी है तो आप करने जाओगे तो आप इतना अच्छे से प्रफेशनल की तरह नहीं कर पाओगे तो मेरे सला है कि आप लोग जरूर ब तो यह देखे अभी वेट भैकूम यह कर रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अभी यह देखे कि मेरे सोफा जो है यहां पर जो मारक स्थाना वो चला गया यह और यह जो हैंडल बगड़ा होते हैं यहां पर तो ज्यादा हाथ रखते हैं तो यह ऑईल के वज़ देखे रहा है ताके कुछ भी मारक ना रहे और यह साइड में वेट भ्याकूम भी कर रहा है यह देखिए वह जो मार्स चला गया थोड़ा सा बहुत लाइट है यह मुझे देखने को मिल रहा है इसी दूसरे को नहीं मिलेगा यह जो पर्मानेन मारकर से जो बना यह तो अबरी हैपी यह एकदम नया सोफा हो गया और यह सोफा मेरा बहुत फेवरिट है मेरा वाल पर मत जाईए क्योंकि वह मेरा पूरा घर ऐसे बड़ा है पूरा वाल पेंट कर दिया गया यह इस वी पूरा नया जैसे हो गया कुछ भी मार्क बगर नहीं है देख सकते अप लो नहीं किया तो प्लीज जाकर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए थैंक यू